है गाइस इस रमान एंड यारज हमारे पास एक क्वेश्चन है बेसिकली जो क्वेश्चन है आपके अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का सेकेंड एक्सराइस 5.2 का क्वेश्चन नमबर 12 है ठीक है बस थोड़ा इस क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है बस बाकी और कोई क्वेश और यहां कि Parece नोगी सब्रक्राइब है बहुत भड़ी है 7 एंड ड़िफरेंस बेटेविन डेरट्वं डियर हंड्रण रस इस था इक देरहं बात के कि हैं डिफ्रेंस कितना घंटरा लिए अब हम मतnica न।ग हम सुन होगा ह gotta कोई भी आंसर देंगे ठीक है ऐसे नहीं कि भाई हाँ यह ऐसा हो रहा है तो यह भी ऐसा ही होगा ठीक है तो हमें थोड़ा सा calculation करना पड़ेगा चलो करते हैं एक बात बात हमारे बास दो एपी है ठीक है common difference सेम है एक बात करते हैं हम थोड़ा सा देखो हम हमारे पास दो है पि deh रखा है तो अगर रहे scholar सेम टंस से अगर denote करेंगे तो हम ही आगे जाके Confuse करेंगे तो मैं आपर क्या करूंगा ना दोनों AP को थोड़ा सा अलग अलग लाइक एक AP को मैं AA से माल लूँगा और दूसरे AP को B से यूज करूँगा देखो क्या मैं बोल रहा हूं आपको समझ आएगा बेसिकली आपको एक फॉर्मुला पता होगा कौन सा फॉर्मुला AN का फॉर्मुला AN is equal to क्या होता है A plus of N minus 1 into D यह फॉर्मुला तो आपको पता है बच्पन से बोल सकते हैं AN is equal to A plus of N minus 1 into D जहाँ पे AN क्या है आपका last term A का है first term N का है number of term और D का है common difference जो कि इस question में दे रखा है कि भाई साब वो same है ठीक है बहुत बढ़िया same दे रखा है बोल रखा है कि जो hundred term का जो difference है वो hundred है वो भी आगे करते हैं बट अभी जो दे रखा है वो करते हैं चलो पहले हमारे पास जो question में दे रखा है हम क्या करते हैं कि हम इस formula को use करेंगे A plus of N minus 1 into D हम पहले AP के लिए लिखेंगे मैंने बताया कि पहले AP को हम A ऐसे करेंगे जबकि दूसरे AP में देखा हम मैंने AN लिखा है न उसमें मैं BN लिखूँगा देखना बसाओ मैं क्या करूंगा मैं लिखूँगा A 100 की बात की गई है तो मैंने लिखा A 100 is equal to A हमें पता नहीं है तो मैंने एक के जगा A लिख दिया similarly क्या करेंगा second AP के लिए लेकिन हम फिर से एन नहीं उसकरेंगे हम आगे जाके confused नहीं होना चाहते हम इतने समझदार है कि हमें पहले पता चल गया हम मतलब फस के नहीं मतलब बोलेगे कि हाया पहले सोच लेता तो यह होता हमने पहले सोच लिया है कि दूसरे वाले में हम जाके confused नहीं करेंगे तो मैं क्या माल लेता हूं कुछ BN is equal to BN plus of N-1 into D D देखो दोनों में मैंने सेम आना है क्यों क्यूंकि हमारे question में दे रहा है से ठीक है बहुत बढ़िया BN तो लिख लेते हैं B100 की बात की गाई यह दोनों का hundred term का difference क्या है आपका 100 तो B100 is equal to kya हो जागा B हमें पता नहीं 200 दोनों जो जो ये आपका कौन सा 1st AP है ये आपका कौन सा AP है Second AP ठीक है दोनों AP का जो difference है Rider है कि स्षाषफ हैambre कि इसो Donc हमागे सकते हैं हमारे Question में क्या Given है? Given है हमारे Question में कि जो a100 होगा minus b100 होगा वह कितना होगा 100 होगा यह तो कुछ ने दिया हुआ है फिल्कुल दिया हुआ है ठीक है अब हमने अभी just a 100 निकाला है b 100 निकाला है दोनों का value put करते हैं चलो करते हैं तो लिख लेते हैं हम लोग a and plus of 99 d चलो लिख लो plus of 99 d minus of b and plus of 99 d is equal to तो क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा बहुत बढ़िया अब आप देख सकते हैं यह like यह तो गया पक्के से इसलिए तो d दिया था ताकि एक variable कम हो जाए आपका 99 एक plus 99 d minus 99 d gets cancelled है तो आपका क्या मिला आपको finally a minus b is equal to क्या मिला 100 मिला ठीक है equation third मानो और खुश रहो भी आगे देखते है question अब पूछ यह रखा है what is the difference between their hundred term ठीक है hundred term क्या बात कर रही है तो अब hundred term के बारे में भी थोड़ी निकालना है क्या होगा चलो भाई कुछ तो होगा हमें पता नहीं तो हम एक बात बताओ हम 8000 को क्या लिख सकते है 8000 को by using this formula हम 8000 को भी कुछ इस तरह लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं तो चलो लिखते है 1000 को क्या लिखेंगे 1000 को हम A के जगए A लिख लेते हैं and plus of N N क्या है यहाँ पर 1000 1000 minus 1 into D D तो सेम होगा ना भाई अब ऐसा थोड़ी एक AP change कर दिया उसी AP के लिए उसी दोनों AP के लिए तो पूछ रहे हैं तो D तो हम इसा सेम होगा तो D के जगा हमने D लिखा बहुत बढ़िया and minus of ठीक है minus के जगा minus लिख लिए अब हमने second AP के लिए B माना था variable तो B and plus of 100 1000 minus 1 into D हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है बहुत बढ़िया थोड़ा सा और इसको अच्छे से लिख देते हैं A and plus of क्या हो जाएगा 999 D and minus of B ठीक है और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका इसको bracket में डाल देते हैं थोड़ा सा अच्छा होगा आमारे लिख B and plus of 999 9D ठीक है एक बात बताओ यह plus 999 9D और minus 999 9D तो कैंसल हो जाएगा बहुत बढ़िया ठीक है बचा क्या आपके पास A minus B एक बात बताओ अभी जस्ट हमने A minus B का वेल्यू निकाला है जी बिल्कुल निकाला है तो basically यह आपका कितना हो गया 100 यह हमने कहां से लिख लिया यह हमने लिख लिया from equation third से लिख लिया तो basically हमारा जो answer होगा वह 100 ही होगा क्यूंकि हमारा यह जो दिया होँ था वह इस तरह एर्रेंज करके दिया था कि finally वह cut chart के क्या आगया A minus B और हमने अभी just A minus B की वेल्यू कितनी निकाली थी 100 इसका मतलब यह कि हमारे question में difference of 100 term जो दिया था वह 100 दिया था और हमारा पूछ रखा था 1000 term का difference क्या होगा तो वह भी हमारा कितना आ गया 100 था आ गया तो काफी थोड़ा सा लंबा टाइप का सवाल था लेकिन काफी आसान सा सवाल था अगर थोड़ी सी अगर calculation देखते हुए check कर मतलब ठीक से करेंगे ना तो काफी आसान से हो जाएगा तो तब तक के लिए have a good day bye bye take care और पढ़ते रहें ठीक है